Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही Healthy, Tasty और झटपट बनने वाले साउथ इंडियन फूड उपमा की रेसिपी। तो अगर आपको मेरे चैनल पर ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरे चैनल पर आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। उपमा बनाने के लिए एक कढ़ाई में मैं एक से डेढ़ चम्मच घी ले रही हूँ और घी जब थोड़ा गर्म हो जाए तो इसमें एक कप सूजी ऐड करेंगे और सूजी को बिल्कुल लो फ्लेम पर हल्का गुलाबी होने तक भून लेंगे। आप चाहें तो सूजी को ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं, आप बिना घी के भी इसको भून सकते हैं, लेकिन घी का यूज़ करने पर उपमा का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। सूजी को बिल्कुल हल्का गुलाबी होने तक ही भूनना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है और हल्का गुलाबी होने में ना सूजी को पाँच से सात मिनट का समय लगेगा। तो सूजी यहाँ पर हल्की गुलाबी होने तक भुन चुकी है, इसको एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। अब एक कढ़ाई में दो से तीन चम्मच कुकिंग ऑयल लेंगे। मैं यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ और जब मस्टर्ड ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तब इसमें दो से तीन चम्मच मूंगफली डालकर लाइट गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। तो मूंगफली यहाँ पर लाइट गोल्डन होने तक फ्राई हो चुकी है और इनको निकाल लेंगे। इसका यूज़ हम बाद में करेंगे रेसिपी के एंड में। तो मूंगफली निकालने के बाद बचे हुए ऑयल में ही मैं आधा चम्मच मस्टर्ड सीड्स ऐड करूँगी। अगर आपको लगे ऑयल यहाँ पे कम है तो आप इसमें और ऑयल ऐड कर सकते हैं। और जब मस्टर्ड सीड्स क्रैकल होने लगे तब तो हम इसमें आधा चम्मच चने की दाल और आधा चम्मच उड़द दाल ऐड करेंगे। और उड़द और चने की दाल को भी हम बिल्कुल लाइट गोल्डन होने तक भूनेंगे। चना दाल और उड़द दाल को डालते समय गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। मीडियम फ्लेम पर या हाई फ्लेम पर जो चना दाल और उड़द दाल है वो जल जाएगा और ख़राब हो जाएगा। अब इसमें आठ से दस करी पत्ता ऐड करेंगे और कुछ सेकंड्स करी पत्ते को भूनने के बाद इसमें आधा चम्मच कट की हुई लहसुन, आधा चम्मच बारीक कट किया हुआ अदरक और इसके साथ ही कट की हुई दो से तीन हरी मिर्चें डालेंगे।
लहसुन और अदरक को भी एक से डेढ़ मिनट तक या लाइट गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। इसके बाद इसमें एक छोटा कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। और प्याज को ना बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, प्याज को भी हल्का गुलाबी होने तक ही भूनना है। इसके बाद इसमें अब एक रफली चॉप्ड किया हुआ टमाटर डालेंगे। टमाटर को थोड़ा गलने तक पका लेंगे और जब टमाटर थोड़ा गल जाए तब हम इसमें सब्जियाँ ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर आधा कप बारीक कट किया हुआ गाजर ले रही हूँ। इसके साथ ही एक कप मैं यहाँ पर ले रही हूँ मटर और इसके साथ ही मैं यहाँ पर ले रही हूँ आधा कप बीन्स। आप यहाँ पर अपनी चॉइस की कुछ भी सब्जियाँ इसमें ऐड कर सकते हैं। आप इसमें बारीक कट की हुई फूल गोभी ऐड कर सकते हैं, ब्रोकली ऐड कर सकते हैं या फिर आप इसमें कैप्सिकम भी ऐड कर सकते हैं। सब्जियों के साथ साथ अब हम इसमें आधा चम्मच या स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और नमक को सब्जी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब सब्जियों में आधा कप पानी डालेंगे जिससे कि सब्जी जल्दी कुक हो जाए और ढककर पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर कुक होने देंगे। पाँच छः मिनट के बाद चेक करेंगे तो सब्जियाँ ना यहाँ पर कुक हो चुकी हैं, इससे ज़्यादा नहीं इनको पकाना है। अब हमें इसमें पानी डालना है सूजी को पकाने के लिए। तो पहले हमने सब्जियों को पकाने के लिए पानी ऐड किया था, अब हम सूजी को पकाने के लिए इसमें पानी डाल रहे हैं। तो हम जितनी भी हम सूजी लेते हैं ना उपमा बनाने में, उसका ढाई से तीन गुना हमें पानी डालना होता है सही प्रोपोर्शन के लिए। तो अगर इससे ज़्यादा पानी डालेंगे तो उपमा गीला हो जाएगा, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। और अगर इससे कम पानी होगा तो उपमा जो है वो बहुत ड्राई ड्राई हो जाएगा और जब उपमा बनते समय ना उसमें लम्प्स आ जाएँगे, गांठें पड़ जाएँगी। तो सेम जिसी, जिस बोल से मैंने सूजी लिया था, सेम उसी बोल से मैं मैंने इसमें पानी ऐड किया है। और पानी डालने के बाद ना पानी को बहुत अच्छे से पकाना है, मतलब पानी में उबाल आना चाहिए और जब पानी पक जाए तो बिल्कुल लो फ्लेम पर इसमें धीरे-धीरे सूजी डालेंगे। सूजी डालने के बाद सब्जियों को, सब्जियों के साथ सूजी को धीरे-धीरे मिक्स करेंगे और गैस का जो फ्लेम है ना उसको बिल्कुल लो रखेंगे। तो ये देखिए कितने अच्छे से मिक्स हो गई है सूजी पानी के साथ, क्योंकि ना पानी का जो प्रोपोर्शन है सूजी के साथ वो बिल्कुल सही है, इसलिए ना इसमें लम्प्स भी नहीं पड़े हैं। तो बस अब हम लिड लगाएंगे बर्तन का और पाँच से छः मिनट सूजी को कुक होने देंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर।
पाँच से छः मिनट के बाद चेक करेंगे तो ये देखिए उपमा बनकर बिल्कुल तैयार है और ये बिल्कुल परफेक्ट बना है। ना तो ये बहुत ज़्यादा ड्राई बना है और ना ही ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है। अब हम इसमें जो हमने मूंगफली रखी थी ना फ्राई करके, वो एंड में इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही एक से डेढ़ चम्मच मैं इसमें घी डाल रही हूँ। घी से एंड में घी डालने से जो उपमा का टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा। तो घी वाले स्पून से ही मैंने मिक्स कर लिया है घी को उपमा में। तो फाइनली हमारा जो उपमा है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। इसको एक बोल में मैंने इस तरीके से डाल लिया है और स्पून की हेल्प से इसको थोड़ा दबाएंगे। इसको इस तरीके से फिल कर लेंगे उपमा को बोल में और एक प्लेट में इस तरीके से पलटते हुए निकाल लेंगे। और बहुत ही इजीली ना उपमा बोल से निकल आएगा क्योंकि इसमें अच्छी क्वांटिटी में घी डल, डाला गया है, साथ ही साथ ऑयल डाला गया है। तो ये देखिए हमारा जो उपमा है ना वो बनकर बिल्कुल तैयार है सर्विंग के लिए। और सर्व करते समय आप इसको हरी धनिया की पत्तियों से गार्निश कर सकते हैं। तो एक अच्छे उपमा की बस यही एक पहचान होती है कि खाते समय ना ना तो ये बहुत ड्राई होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट। तो अगर इसमें पानी का जो प्रोपोर्शन होगा ना सूजी के साथ वो ठीक रहेगा तो उपमा अच्छा बनकर तैयार होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे चैनल पर उपमा की रेसिपी पसंद आती है, ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आप चाहें तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Till then bye bye and take care.